स्वागत है Gyapan Academy के इस वीडियो में और यह वीडियो क्लास टेंथ का है, हिस्ट्री, जो कि पूरा हिस्ट्री का दीर्घोत्तरीय प्रश्न है। और प्रश्न कोई भी हो, अगर एक बार वीडियो देख लेते हैं तो उत्तर यही होगा, रट लीजिए। अगर top of the best number लाना है तो वीडियो देखना मत भूलिएगा, यानी कि एग्जाम के आखिरी रात भी ये वीडियो देखते हैं तो आपका बहुत ही शानदार नंबर आएगा। तो बिना देर के हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं। यहाँ मस्ट वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखिए, यानी दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखिएगा, बहुत ही शानदार है। और देखिए ये आपके एग्जाम में आएगा, ये मेरा गारंटी हंड्रेड परसेंट बाबू गारंटी दे रहे हैं कि अगर ये क्वेश्चन नहीं आए तो आप जो बोले वो, क्योंकि मस्ट वीवीआई है, कई साल पूछा गया है और कई बार पूछा गया है। और ये ट्रिक का जादू समझिएगा, प्रश्न कोई भी हो उत्तर यही होगा, याद रखिएगा। ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। यहाँ क्वेश्चन अगर क्या क्या पूछेगा तो इसका आंसर, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे जर्मनी के एकीकरण कैसे संभव हुआ, दूसरा क्वेश्चन पूछ दे कि जर्मनी के एकीकरण में क्या क्या बाधाएं दे, या फिर जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क की भूमिका का वर्णन करें, या जर्मनी का एकीकरण क्या है, या फिर क्वेश्चन पूछे जर्मनी के एकीकरण में ऑस्ट्रिया की भूमिका, ये कुछ भी क्वेश्चन पूछे इसका आंसर बस यही होगा, याद रखिएगा यही आंसर इसका होगा। कुछ भी पूछे यही आंसर होगा, इसको रट लीजिए, जर्मनी के एकीकरण रट लीजिए, ये पूछेगा। देखिए जर्मनी लगभग 300 राज्यों में टूटा हुआ था, याद रखिए, तथा राष्ट्रवाद की भावना का अभाव था उसमें, ठीक है। जब राज्य अलग अलग टूटेगा तो राष्ट्रवाद की भावना अंदर होगी तभी तो एक होगा। धार्मिक सामाजिक विभिन्न विषमताएं होने होना, इसलिए इसका एकीकरण बहुत ही मुश्किल था। नेपोलियन द्वारा 300 राज्यों को उनतालीस राज्यों में एकीकृत करने के बाद प्रसा के शासक विलियम प्रथम द्वारा चुना गया चांसलर बिस्मार्क का उद्देश्य ऑस्ट्रिया को जर्मन परिसंघ से बाहर निकालना था, क्योंकि जर्मनी के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधा कौन थी? ऑस्ट्रिया थी। सबका आंसर यही है। और बिस्मार्क का मानना था कि एकीकरण आदर्शवादी तरीका से नहीं होगा, आदर्शवादी का मतलब इज्जत से नहीं कि आप लोग हट जाइए, नहीं, बल्कि रक्त और लौह की नीति अपनाई गई, ठीक है, यानी कि हम मारो मारो वाला बात आ गया था। इसी के उसके लिए सबसे पहले बिस्मार्क ने अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारते हुए अपनी सेना को मजबूत की। आप बताइए कि कहीं लड़ाई करना होगा तो सबसे पहले पैसा रुपया से अमीर बनना पड़ेगा, उसके बाद से खुद को सुधार करके सेना को मजबूत कर दिया। और एकीकरण में जो भी बाधाएं यहाँ पे होगा, बाधाएं आई, जैसे कि ऑस्ट्रिया, यहाँ देखिए ऑस्ट्रिया, यहाँ पे फ्रांस, डेनमार्क, उनको बुरी तरह से हरा दिया गया। तीन गो लड़ाई हुआ था जर्मनी के एकीकरण में, ऑस्ट्रिया के साथ, फ्रांस के साथ, डेनमार्क के साथ, और इसमें क्या हुआ, इसे बुरी तरह से हराया और इस तरह से जर्मनी का एकीकरण हो गया। तो ये मस्ट भी है, इसमें से कोई भी पूछेगा, बहुत मेहनत के बाद ये तैयार किया गया। इसको लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए बाबू, ठीक है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिएगा, अगर क्वेश्चन आपसे पूछ दे जुलाई 1830 की क्रांति क्या है या जुलाई की क्रांति क्या है, तो एक ही ठो आपको बस आंसर लिख देना है, ठीक। 1830 की क्रांति चार्ल्स दसम के शासनकाल में हुआ था, याद रखिएगा चार्ल्स दसम के शासनकाल में 1830 की बड़ी ही निरंकुश शासक था, जो बहुत ही निरंकुश शासक था और फ्रांस में उभरते राष्ट्रीयता और क्रांति को दबा रहा था। अब जब भी लोग अपने देश के बारे में सोचे तो बस उसको पीट उठ के दबा दे रहा था। और इसने क्या किया, अपना प्रधानमंत्री पोलिग्निक को बनाया। अब जैसा था वैसे ही प्रधानमंत्री भी बनाया।
पोलिग्ने को बनाया जो बहुत ही निरंकुश था। अब ये तो निरंकुश था ही, अपना प्रधानमंत्री भी निरंकुश बनाया। लुई अठारहवां द्वारा समा समान नागरिकता को हटा करके अभिजात्य वर्ग को विशेष अधिकार देने का प्रयास किया और लोगों के विरोध की, लोगों ने विरोध किया तो विरोध को दबाने के लिए चार अध्यादेश जारी किए। जब सभी लोगों ने विरोध किया कि काहे ऐसा नियम लगा रहे हो, तो उन्होंने चार गो ऐसा नियम दे दिए जो और उन लोगों को परेशान करता था। अब जब चार अध्यादेश लोग देखे कि आ गया तो और गुस्सा में आ गया और इन, इन अध्यादेशों के खिलाफ पेरिस में 25 जुलाई 1830 को क्रांति हुई थी, इसीलिए इसको जुलाई की क्रांति बोलते हैं क्योंकि ये जुलाई में हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए। चलिए यहाँ पे दो नंबर वाला कुछ क्वेश्चन दिया गया है, क्या क्या है समझिएगा। अगर क्वेश्चन आपसे बोल दे राष्ट्रवाद क्या है, राष्ट्रवाद समझते हैं माने आपके अंदर अपने देश के प्रति अगर गुस्सा आ रहा है कि नहीं मेरे देश के साथ गलत हो रहा है, तो समझिए कि आप राष्ट्र के बारे में अच्छा सोच रहे हैं। अगर राष्ट्र के बारे में अच्छा सोच रहे हैं तो वही तो राष्ट्रवाद है, आपके अंदर राष्ट्रवाद की भावना है। अपने देश के प्रति प्रेम और लगाव की एक भावना है जो किसी विशेष सामाजिक सांस्कृतिक क्षेत्र में रहने वाले लोगों में एकता की भावना उत्पन्न करता है। समाजवाद क्या है? देखिए, धन संपत्ति और का स्वामित्व और वितरण समाज को नियंत्रण रखते हैं, निजी संपत्ति पर आधारित अधिकारों का विरोध करता है। देखिए समाजवाद का मतलब समझिएगा, यानी कि जितना भी संपत्ति है वो सब सरकार का होना चाहिए, ठीक है, वो खुद का नहीं होना चाहिए, समाज का होना चाहिए। वही अगर निजी संपत्ति है तो लोग इसका विरोध करते हैं, वो समाजवाद में होता है। लेकिन साम्यवाद में निजी संपत्ति पर कोई विरोध नहीं होता है। अगर आपका संपत्ति है, जैसे भारत में क्या है, भारत में दोनों प्रकार का है, साम्यवाद भी है और समाजवाद भी है। यहाँ निजी संपत्ति भी होता है और जब चाहे उस संपत्ति को सरकार ले भी सकती है, ठीक है। तो ये जिस पर सरकार का अधिकार हो वो समाजवाद है, जिस पर खुद का अधिकार हो वो क्या हो जाएगा, साम्यवाद। तो इंग्लैंड वगैरह में साम्यवाद होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, उत्पादन के साधनों पर समूचे समाज का स्वामित्व होगा, ठीक है। यह निजी संपत्ति का पूर्ण प्रतिरोध प्रतिषेध करता है और राज्य को अपना विरोधी मानता है। राज्य को क्या मानता है? अपना विरोधी। आपसे पूछ, समाजवाद राज्य को अपना समर्थक मानता है और ये अपने क्या बोलता है, राज्य को विरोधी मानता है। ये कहता है कि जो भी समाज में घटनाएं घटती है उसमें राज्य जिम्मेवार होता है। ये कहता है कि राज्य नहीं रहता तो और ज़्यादा घटना घटता, तो यही सब होता है। अगला देखिए, साम्राज्यवाद, एक मतलब समझ लीजिएगा साम्राज्यवाद। मान लीजिए कि आप जा रहे हैं किसी के गांव में, आ, आ करके उस गांव में पूरा कब्जा कर ले रहे हैं, यानी कि अपना राज्य कायम कर ले रहे हैं। तो जब आप पूरा चारों तरफ राज्य कायम कर ले, उसी को कहते हैं कि मैंने अपना साम्राज्य बना लिया पूरा। तो साम्राज्यवाद क्या है? शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए, ठीक है, दूसरे राज्य को अपने अधिकार में ले लेना, ऐसे कार्य को साम्राज्यवाद कहते हैं। यानी कि शक्ति और गौरव को बढ़ाने के लिए, माने कि मैं इतने देश पर राज करता हूँ, अपने शक्ति को बढ़ाने के लिए लोग दूसरे देश पर जा करके अधिकार कर लेते हैं, इसी को साम्राज्यवाद करते हैं, कहते हैं, ठीक है। चलिए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेगा ही पूछेगा, इसको भी आप रट लीजिए बाबू।
हिंद चीन में फ्रांसीसी प्रसार का वर्णन करें, अगर ये क्वेश्चन पूछे, या फिर हिंद चीन में फ्रांसीसी द्वारा उपनिवेश की स्थापना का वर्णन करें, ये दोनों हिंद चीन आकर के यानी कि फ्रांसीसी लोग आए थे, अगर कुछ भी हिंद चीन और फ्रांस के बारे में डिस्कस करें तो डायरेक्ट आप यही आंसर लिख दीजिएगा, बिना सोचे ये आंसर लिखिएगा, आपका पाँच नंबर कन्फर्म हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है बाबू, याद रखिएगा। सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी यहाँ पे व्यापारी व्यापार के लिए हिंद चीन पहुँचे पहुँचे, ठीक है, और हिंद चीन पहुँच करके वो पहले व्यापार करने के लिए आए, वो गधा व्यापार करते करते कब्जा कर लिया और हिंद चीन अपना उपनिवेश बना लिया, ठीक है, अपने बाप का घर समझ लिया। और व्यापार के साथ साथ धीरे धीरे राजनीतिक में हस्तक्षेप करने लगे। पहले तो व्यापार किए और धीरे धीरे राजनीतिक भी आकर के उसमें हस्तक्षेप करे, क्योंकि इनका उद्देश्य पूरे हिंद चीन पर अपना प्रभुत्व कायम करना था। यानी कि ये व्यापार करने नहीं आए थे, ये चाहते थे कि पूरे हिंद चीन पर हम धीरे धीरे कब्जा करें, ठीक है, एकाएक कब्जा नहीं। इस प्रकार सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में अन्नाम में रुचि लेने लगे। हिंद चीन का एक छोटा सा हिस्सा पहले अन्नाम पर रुचि लेने लगे और सत्रह सौ सतासी ईस्वी में कोचिन चीन, किसमें, कोचिन चीन के शासक के साथ संधि का मौका मिल गया। और इसी बीच पादरियों धर्म का जबरन प्रचार करने लगे और यहाँ के लोग जो थे अपने धर्म का प्रचार करने लगे और इसी कारण फ्रांसीसी पादरी के विरुद्ध लोगों में असंतोष की भावना उत्पन्न हो गई। और फिर अठारह सौ बासठ में अन्नाम को सैन्य बल पर संधि के लिए बाध्य किया गया और बीसवीं शताब्दी तक संपूर्ण हिंद चीन पर कब्जा हो गया। जो मेजन शुरू हुआ था सत्रहवीं शताब्दी तक, बीसवीं तक जाते जाते पूर्ण रूप से कब्जा हो गया। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा। ये दुर्गतरीय क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेगा हर हाल में। चलिए ये तो पूछता है ये हुआ हुआ आंदोलन क्या है, तो हुआ हुआ आंदोलन सबसे पहले ऑब्जेक्टिव पूछेगा तो एक बौद्धिक धार्मिक आंदोलन है, याद रखिएगा, यानी कि बौद्धों द्वारा एक धार्मिक आंदोलन है हुआ हुआ आंदोलन, जो कब हुआ था, तो जो हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस, जब प्रथम विश्व सॉरी जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में, तभी हुआ हुआ आंदोलन हुआ था, ठीक है। या उग्रवादी घटनाओं को भी यह क्या किया था, भी अंजाम देते थे, जरूरत पड़ने पर आत्मदाह भी करते थे। देखिए जब हुआ हुआ आंदोलन होता है ना तो अपना बात मनवाने के लिए सरकार के सामने खुद को जला के मार देते थे, इतने जुनून वाले होते थे। इसके सबसे मुख्य नेता यहाँ पे हुइन फूसो थे, याद रखिएगा। हुआ हुआ आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे, तो हुइन फूसो, ये रट लीजिए। चलिए ये हो जाएगा दो नंबर वाला सब क्वेश्चन है, याद रखिएगा। पाँच सात क्वेश्चन है और पाँच सात क्वेश्चन में से ही पूछेगा मेरे बाबू। मेजनी कौन था, तो मेजनी एक प्रकार क्या था, सेनापति था ना जी। तो मेजनी गणतंत्र विचारों का समर्थक, ये चाहता था कि सभी देश गणतंत्र रहे और योग्य एक सेनापति था। मेटरनिख युग क्या है, तो मेटरनिख यानी हर मैटर में पड़ता था। जब नेपोलियन को 1815 में वाटरलू के युद्ध में हराया, उसके बाद से कब्जा इसी का हो गया था। 1815 से लेकर के और 1845 तक ही शासन किया, ठीक है, और 45 में इसको हटा दिया गया, यानी कि ये हार गया। तो 45 तक के समय को मेटरनिख युग यानी कि मेटरनिख का जमाना चला था भाई उस समय। चलिए ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछेगा, छापाखाना यूरोप में कैसे प्रारंभ हुआ, यानी छापाखाना समझते हैं, ये जो लिखा गया है ना इसी तरह, इसी तरह देखिए किताब छपता है कि नहीं, तो किताब छपना कब से शुरू हुआ भाई, तो वही छापाखाना यूरोप में कब से शुरू हुआ, प्रारंभ हुआ। तो यहाँ क्वेश्चन देखिए, रेशम मार्ग द्वारा, आपसे पूछा जाएगा रेशम मार्ग कहाँ है, तो वो चाइना से शुरू होता है, ठीक है। रेशम मार्ग द्वारा उन, उन बारह सौ यहाँ पे पंचानवे में मार्को पोलो ने चीन के काठ की तख्ती, काठ द्वारा बनाया गया था तख्ती, यहाँ पे वुड ब्लॉक पर छपाई तकनीक लेकर के आया और पहली बार इसका प्रयोग ताश के पत्तों और धार्मिक पुस्तकों पर यहाँ पे किया गया। और पंद्रहवीं शताब्दी तक संपूर्ण यूरोप में क्या हो गया, यहाँ पे संपूर्ण यूरोप में छापाखाना प्रचलित हो गया, ये याद रखिएगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछेगा, मस्ट बी भी आई है, अभी तक तो तीन बार पूछ चुका है, अब इस बार भी चांसेस बनता है बाबू। चलिए इस क्वेश्चन को रट लीजिए, ये अगर नहीं रटते हैं तो समझिए बहुत बड़ा आप मिस्टेक करते हैं। रूस की क्रांति का वर्णन करें, इसको रूस की क्रांति बोलो, अक्टूबर की क्रांति बोलो या फिर बोल्शेविक क्रांति बोलो, ये सब एक ही चीज़ है। रूस की क्रांति, बोल्शेविक क्रांति या फिर क्या अक्टूबर की क्रांति, नवंबर की क्रांति, ये सब एक ही चीज़ होता है, ठीक है। आखिर इसके कारण क्या थे? तो बाबू कोई भी क्रांति क्यों होता है, वहाँ का राजा निरंकुश होगा, सीधा सिंपल बात है। तो जॉर्ज की निरंकुशता एवं अयोग्यता, जॉर्ज जो था ना, जॉर्ज निकोलस द्वितीय, मतलब क्या बताएं, मतलब वाइफ का गुलाम था, जोरू का गुलाम समझते हो ना, सेम समझ लो। अगर वाइफ कहे कि पति देव जी एक काम कीजिए, पानी में दिन भर खड़ा रहना है, बेचारे बोलेंगे कि पत्नी धर्म, पति का धर्म निभाते थे, ठीक है। अभी तक आप लोग सुने होंगे कि पतिव्रता नारी, ये पत्नीव्रता पुरुष थे, ठीक है, याद रखिएगा, पत्नीव्रता पुरुष थे। वाइफ का बात बहुत अच्छे तरीका से मानते थे, मानना भी चाहिए। यहाँ देखो तो ये बेचारे बहुत ही निरंकुश था, वाइफ का बात मानते थे। और वाइफ पता है किसका बात मानती थी, उनके राज्य में एगो पादरी था, जैसे हिंदू में पंडित जी लोग होते हैं ना, वैसे ही यहाँ पे इन लोगों में क्या होता है, पादरी था। और पादरी के साथ इनकी पत्नी का, जार निकोलस द्वितीय की पत्नी का अफेयर चल रहा था। अब ये पादरी जो जो बोलता था उनकी पत्नी सुनती थी, और वो जाके राजा से कहती थी। अब राजा जनता को परेशान करता था, लेकिन बेचारा इनका कोई हाथ नहीं, क्या करे, जोरू के गुलाम जो हैं, ठीक है। तो रूस की क्रांति का सबसे बड़ा कारण था जार निकोलस जो वहाँ का था ना, उनकी निरंकुशता और अयोग्य थे, ज्ञान था ही नहीं। दूसरा था कि चलो ठीक है, वो क्या थे, अयोग्य थे, ज्ञान नहीं था, लेकिन मजदूरों की दयनीय स्थिति, मजदूर को वो इतना परेशान करते थे। आपको देखिए एक चीज़ हम बता दे रहे हैं, हम डायरेक्ट शॉर्टकट लिखें, इसके बारे में आपको कम से कम दस दस लाइन लिखना है, तब जा करके यहाँ पे ये पाँच नंबर मिलेगा। मजदूरों की दयनीय स्थिति, उन्होंने क्या किया, मजदूरों से सबसे ज़्यादा पैसा लेते, सॉरी काम कराते थे और पैसा नहीं देते थे, ठीक है। उसके बाद से कृषकों की दयनीय स्थिति, जो खेती करने वाले लोग हैं उनका भी यही हाल था, सबसे ज़्यादा टैक्स देना पड़ता था। उसके बाद से औद्योगिकरण की समस्या और वैश्वीकरण की नीति, उस समय औद्योगिकरण की समस्या आ गई और वैश्वीकरण यानी कि व्यापार का क्या होता है, नीति लोग अपनाने लगे, जिसके वजह से वहाँ पे जो छोटे मोटे मजदूर हैं उन लोगों का क्या हो गया, हाथ से बनाई हुई चीज़ें नहीं बिकता था, जिसको हथकरघा बोलते हैं। आप बताइए ना, मशीन के आने से नुकसान हुआ है कि नहीं? मान लीजिए कि एक नहर की खुदाई में अगर दस मजदूर लगते थे, आज एगो मशीन आकर के खोद दे रही है, एक ही आदमी लग रहा है मशीन चलाने में, नौ आदमी यहाँ रोज बेरोजगार हुए कि नहीं? तो ये औद्योगिकरण के वजह से भी कुछ समस्याएं, लोग परेशान हुए। तो ये आपको पाँच नंबर में पूछेगा, इसको रट लीजिएगा। खूनी रविवार यानी कि ब्लैडी संडे, रविवार के दिन कुछ न कुछ खून तो हुआ था भाई, तो देखते हैं क्या हुआ था। उन्नीस सौ पाँच में हुआ था खूनी रविवार, ये आप याद कर लीजिएगा, रट लीजिए। उन्नीस सौ पाँच ही ना था जी, हाँ कि अठारह सौ पाँच था?
चलिए, खूनी रविवार कई बार पूछा गया, ये भी रट लीजिए बाबू, मस्ट भी आई क्वेश्चन है और सेशन को शेयर कर दिए प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। खूनी रविवार यानी ब्लडी संडे, कोई तो घटना रविवार को हुआ था, खून वाला घटना याद रखिएगा, बहुत ही दर्दनाक कहानी है। रूस की जनता बेचारी भूखे मर रही थी और अपने राजा के खिलाफ रोटी देनी, शासक के खिलाफ रोटी दो के नारा लगाते हुए सेंट पीटर्सबर्ग महल एक था, पीटर्सबर्ग के महल की तरफ जा रही थी, यानी राजा के महल की तरफ जा रही, रही थी, लेकिन रूस के जार यानी रूस के राजा ने सेना को क्या किया, सेना ने, रूस की जार सेना ने, ये गलत थोड़ा सा हो गया, रूस के जो राजा थे उनकी सेना ने निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवाई, क्योंकि वो ऑर्डर दे दिया कि सभी लोगों को मारो जो हमारे महल की तरफ आ गई, पूरा का पूरा गोलियां बरसाई। और वो दिन रविवार का था जिसमें हज़ारों लोगों की जानें चली गई, ठीक है। इसीलिए चूंकि इस दिन क्या था, रविवार था, इसलिए इस दिन को खूनी रविवार के नाम से हम लोग जानते हैं। चलिए, ये क्वेश्चन कई बार पूछता है, पांडुलिपि क्या है, रट लीजिए। पांडुलिपि का मतलब हाथ से जो लिखा गया लिपि, हस्तलिपि समझते हैं, हस्तलिपि को ही पांडुलिपि कहते हैं, जो हाथ से लिखा जाता है उसे पांडुलिपि कहते हैं। गैरीबाल्टी के कार्यों की चर्चा करें बाबू, गैरीबाल्टी तो एक नाविक था, लेकिन नाव चलाते चलाते एक देश से दूसरे देश में जाता था और जाते जाते पूरा का पूरा राजनीतिक समझ लिया था, बढ़िया से समझ लिया था। तो ये बाबू इटली का एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आपको बता दें कि गैरीबाल्टी कार्य में माना महत्वपूर्ण ये माना जाता है कि ये बड़ी ईमानदार किस्म का ये क्या था, सैनिक एक तरह से मान लो तो था। जानते हो क्यों ईमानदार था? क्योंकि एक बार इस पर राजा शक कर लिया कि लग रहा है कि सब राज्य को ये जीत रहा है, ठीक है, हमारा सैनिक है तो क्या हुआ, सभी जगह जीत रहा है, तो कहीं कब्जा तो नहीं कर लेगा। और यह बात गैरीबाल्टी को जब बाबू पता चली तो पूरा का पूरा फ्री में ही राज्य को त्याग दिया, सैनिक पद त्याग दिया और जाके किसान की ज़िंदगी बिताने लगा। यह गैरीबाल्टी जो था काउंट काबूर का बहुत बड़ा फैन था। ये बोलता था, काउंट काबूर से बोलता था कि आप बस प्लानिंग कीजिए, बताइए कि आक्रमण कहाँ करना है, हम एक के बार में जाके अपने तलवारों से हिसाब हिसाब किताब कर देंगे। इसीलिए यहाँ पे आपसे फ्रांस का यहाँ पे एक तरह से कहा जाता है कि क्या बोलते हैं, यूरोप एक, एक तरह से इसको पता है क्या कहा जाता है, इटली के एकीकरण का तलवार कहा जाता है। ये याद रखिए, इटली के एकीकरण का तलवार। और इटली के एकीकरण यानी एक करने में दिमाग किसका था, तो दिमाग लगाता था काउंट काबूर, याद रखिएगा। और उस दिमाग को फॉलो करके और ये अपने तलवारों से उसका हिसाब किताब करता। तो इटली के एकीकरण का तलवार गैरीबाल्टी और दिमाग कहा जाता है काउंट काबूर को। इनके बारे में आपको लिख देना है। आइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। देखिए इसमें महात्मा गांधी के सभी आंदोलन, आपको तो ट्रिक, ट्रिक तो याद होगा ही, बहुत ही शानदार तरीके से ट्रिक शॉर्ट्स में भी अपलोड हुआ है, जा करके देख लीजिए, पूरा ये डाउट एक बार में क्लियर हो जाएगा। और हाँ, इसका पूरा का पूरा एक वीडियो आप जा करके देख लीजिएगा, महात्मा गांधी के संपूर्ण आंदोलन अगर एक बार देख लेते हैं तो ये आपको इतना रटने की जरूरत नहीं, एक ही बार में याद हो जाएगा। तो महात्मा गांधी का सबसे पहला आंदोलन तो पहला आंदोलन तो चंपारण आंदोलन है, लेकिन यहाँ पे समझिएगा खिलाफत आंदोलन हम लोग समझते हैं, ठीक। खिलाफत आंदोलन यहाँ पे उन्नीस सौ उन्नीस से 1922 के मध्य भारत में मुख्य रूप से मुस्लिम बहुसंख्य वर्ग द्वारा चलाया गया था। ये मुस्लिम के द्वारा चलाया गया था उन्नीस सौ उनतीस में। राजनीतिक धार्मिक आंदोलन था, एक प्रकार का ये धर्म के बारे में आंदोलन था। इन आंदोलन का उद्देश्य मुस्लिमों के मुखिया माने जाने वाले टर्की यानी तुर्की के खलीफा के पद को पुनः स्थापित करने के लिए किया गया था और ब्रिटिश सरकार पर दबाव डाला गया था। जानते हो खिलाफत आंदोलन क्या है? अब समझ लीजिए डायरेक्ट। खिलाफत आंदोलन में तुर्की का एक खलीफा था, बड़ी लोग मानते हैं तुर्की के खलीफा को, मुस्लिम कंट्री है तुर्की और वहाँ के खलीफा का बड़ा इज्जत किया जाता है। और अंग्रेज क्या किया कि उनको बड़ा बेइज्जती किया, सभी राज्यों को उनसे छीन लिया और उनको बोला कि तुमको कोई राजा राज्य से बाहर निकाल दिया। अब ये चीज़ देख के सभी मुसलमान भड़क गए, ठीक है, और वहाँ पे आंदोलन करने लगे। पूरे का पूरा विश्व के मुसलमान, भारत के मुसलमान ये चीज़ बर्दाश्त नहीं हो कि तुर्की के आखिरकार खलीफा को क्यों इतना बेइज्जती किया गया। और इस तरह से उसमें महात्मा गांधी आकर के थोड़ा सा हेल्प कर दिए और यह आंदोलन बहुत ही बड़ा हो गया और इसे खिलाफत आंदोलन कहते हैं। असहयोग आंदोलन यानी असहयोग का मतलब होता है किसी का सहयोग नहीं करना। अंग्रेजों के अत्याचार के राष्ट्र अंग्रेजों के अत्याचार के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने एक अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू किया। अंग्रेज देखे कि अंग्रेज बहुत अत्याचार कर रहा है तो असहयोग आंदोलन शुरू किया। इन आंदोलन के दौरान विद्यार्थियों के सरकारी स्कूलों और कॉलेजों में जाना बंद करा दिया गया। यानी कि उस समय अंग्रेजों वगैरह ही स्कूल खोले थे तो कोई भाई अंग्रेजों का मदद नहीं करेगा, नहीं अंग्रेजी चीज़ कोई खरीदेगा, ठीक है, कोई उसका सहयोग नहीं करेगा, अपना अपना ना कोई उनके घर पे जाके काम करेगा, ठीक है। जब हम लोग उनका सहयोग नहीं करेंगे वो खुद ही छोड़ के भाग जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ होगा नहीं। वो आपसे काम करने थोड़े आया था, वो यहाँ से सोना ले जाने आया था, यहाँ से खनिज चीज़ ले जाने आया था, व्यापार करने आया था ना, ठीक है। सभी भारतीय कर्मचारी अंग्रेजों की दी गई नौकरी से इस्तीफा देकर के आंदोलन को सफल बनाने में सहयोग करने लगे। यही असहयोग आंदोलन। आपसे पूछा जाएगा चंपारण आंदोलन क्या है और चंपारण आंदोलन कब हुआ था, तो याद रखिएगा चंपारण आंदोलन 1917 वाला है, ठीक है, 1917 में हुआ था चंपारण आंदोलन। इसको तीन कठिया प्रणाली भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? तीन कठिया प्रणाली। यानी 20 कट्ठा जमीन में तीन कट्ठा जमीन पर क्या होगा, नील की खेती होगा, 17 कट्ठा जो बच गया उस पर अपना खेती कीजिए। तो बताइए कि तीन कट्ठा जमीन जो सबसे ज़्यादा अनाज जिसमें उपजता था ना, वही जमीन वह अंग्रेज ले लेता था, और जिसमें कम उपजता था वो किसानों को दे के बोलता था कि एक काम कीजिए आप इसमें खेती कीजिए। इससे किसान काफ़ी परेशान थे, इसी को तीन कठिया प्रणाली कहते हैं। नमक सत्याग्रह यानी अंग्रेजों का नमक नहीं खाना है, खुद से नमक बनाना है और खुद से खाना है। ये सब गांधी जी चलाए थे, जिसको दांडी मार्च भी कहते हैं, और ट्रिक भी आपको याद होगा। 1930 में अंग्रेजी सरकार ने जब नमक पर कर लगा दिया, नमक पर भी वो टैक्स लगा दिया, कर माने टैक्स, तो महात्मा गांधी ने इन आंदोलन के खिलाफ सॉरी इस कानून के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया और सत्याग्रह की शुरुआत 12 मार्च को चले। यहाँ से 12 मार्च को ये दांडी मार्च शुरू किया। दांडी में गुजरात समझ रहे हो ना, गुजरात के दांडी जगह से शुरू किए, सॉरी गुजरात के ये दांडी से शुरू नहीं किए, ये साबरमती आश्रम से शुरू किए। ऐसे ऐसे गुजरात है तो साबरमती आश्रम से शुरू किए। कब? 12 मार्च को चले और वहाँ से पहुँच गए यहाँ पे दांडी। यहाँ पे दांडी पहुँच गए। 24 दिन उनको लगा पहुँचने में। अब जितना तारीख को अब देख लीजिए, काउंट कर लीजिए, 24 दिन लगा पहुँचे। लगभग 78 लोगों से शुरू किए थे यहाँ से आंदोलन और यहाँ आते आते 20,000 लोग हो गए। कितना हज़ार लोग आए? 20,000 लोग हो गए। और यह आंदोलन यहाँ पे नमक बना के अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने क्या किया, 6 अप्रैल को दांडी पहुँच करके अंग्रेजों का नमक कानून तोड़ दिया। ठीक, अब गांधी जी बड़ी चालाक थे, वो सोचे कि वाह 20,000 लोग हमारे साथ शुरू हो गए, मतलब आ गए, तो हम क्या करें, काहे नहीं फायदा उठाए, एक और आंदोलन शुरू कर दिए। तो एक और आंदोलन शुरू किए, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ठीक है, 6 अप्रैल, यहाँ 6 अप्रैल को पहुंचे ना और यहाँ पे नमक बना दिए। उसके बाद 6 अप्रैल को एक और आंदोलन शुरू किए। उन्नीस सौ तीस को गांधी जी के नेतृत्व में यह आंदोलन हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन। आंदोलन का मुख्य उद्देश्य ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाए गए कानून को तोड़ना और उनकी बात को अवहेलना करना था। सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या है? यानी कि सब आदमी का बात सुनना है लेकिन उसका आज्ञा का पालन नहीं करना है। यानी अंग्रेज बोले कि देखो गांधी जी, देखो बुढ़ऊ ऐसे बोलता था सब, तुम यहाँ स्कूल नहीं बनाओगे, तो ये बोलते थे कि देखो हम सविनय अवज्ञा आंदोलन को फॉलो करते हैं, तुम जो बोलोगे उसका हम उल्टा करेंगे, अब तो स्कूल भाई यहीं पे बनेगा। ठीक है, यही है सविनय अवज्ञा आंदोलन, बोलने का उल्टा होता था। रॉलेट एक्ट बहुत खतरनाक नियम, ठीक है, इसमें क्या होता था कि आप गुनाह कीजिए चाहे मत कीजिए, अंग्रेज का मन करेगा तो उठा करके आपको जेल में डाल देगा। ठीक है, तो एक प्रकार का काला कानून इसे बोला जाता है। ब्रिटिश सरकार द्वारा यह अधिकार दिया गया कि किसी भी भारतीय को बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद किया जा सकता है। अब सभी भारतीय गुस्सा हो गए हम लोग कि भाई हम गुनाह किए ही नहीं तो काहे जेल में बंद होंगे। ठीक है, तो इसी के लिए एक जगह मीटिंग बुलाया गया कि आकर के अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन किया जाए, और वह मीटिंग पंजाब में बुलाया गया था। एक पंजाब में जगह है अमृतसर, अमृतसर में के पास एगो स्वर्ण मंदिर है, उसी के किनारे एक जगह था जालियांवाला बाग, उसमें सभी लोग मीटिंग कर रहे थे रॉलेट एक्ट के खिलाफ। तब तक जनरल डायर आ करके तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को तेरह अप्रैल 1919 को आकर के गोलियां चलवा दी, जिसे जालियांवाला बाग हत्याकांड भी कहते हैं। तो ये रॉलेट एक्ट के खिलाफ ही हुआ था। और रॉलेट एक्ट समझ गए, यानी कि बिना वकील बिना दलील के आपको जेल में बंद किया जा सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर देखिए। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति निक्सन, कई बार पूछा गया है, राष्ट्रपति निक्सन ने हिंद चीन में शांति का संबंध में पांच सूत्री योजना क्या थी? आखिरकार वो बोले कि आप लोग हिंद चीन में अब क्या कीजिए, लड़ाई झगड़ा मत कीजिए, पांच गो नियम का पालन कीजिए। तो कौन कौन सा पांच गो नियम? युद्ध विराम के दौरान लगाए गए पांच नियम की युद्ध को समाप्त कीजिए, अब क्या क्या नहीं करना है, नहीं तो फिर युद्ध हो जाएगा। युद्ध को बंद कर यथा स्थान पर चले रहे, यानी कि युद्ध को बंद करके अपने अपने स्थान पर वापस लौट जाओ, अब युद्ध नहीं करना है। दूसरा नियम क्या था? तो दूसरा नियम था इनकी देखरेख अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक करेंगे, यानी कि पूरे अंतर्राष्ट्र के लोग, पूरे देश के सभी राष्ट्र के जो भी व्यक्ति हैं वो यहाँ पे करेंगे। कोई देश अपनी शक्ति को बढ़ाने का प्रयत्न नहीं करेगा, कोई देश ये नहीं सोचेगा कि थोड़ा देर युद्ध शांत हुआ है ना, जा रहे हैं बम बम बनाने, तब तक हथियार तैयार करने, या ऐसा कोई नहीं सोचेगा, अपनी शक्ति को कोई नहीं बढ़ाएगा, ठीक है। सभी तरह की लड़ाइयाँ बंद होनी चाहिए, यानी कि बंद करना चाहिए, और हिंद चीन के संघर्ष का अंत होना चाहिए। अब हिंद चीन में लड़ाई नहीं होना चाहिए, इसी के बारे में आपको लिख देना है। तो ये भी मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। देखो बाबू, अगर ये एग्जाम के आखिरी रात भी देख करके जाओगे ना तो पूरा का पूरा एस एस टी आपका देखिए अस्सी नंबर का होता है ना, पचहत्तर नंबर आप क्लियर करके आओगे। ऐसे ही क्वेश्चन आपका ज्योग्राफी का बना है, ऐसे ही क्वेश्चन सिविक्स का, इकोनॉमिक्स का, सब का बना है और ट्रिक भी शानदार शानदार है। चलिए आज का मस्ट वीवीआई क्वेश्चन देखते हैं, जो कि कई प्रश्न घुमा घुमा करके पूछता है। अगर क्वेश्चन पूछ दे विश्वव्यापी मंदी कब आई, या फिर विश्व आर्थिक मंदी क्या है, या फिर विश्व आर्थिक मंदी के क्या कारण है, या फिर आर्थिक मंदी के क्या परिणाम है, उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक मंदी के कारणों को स्पष्ट करें, या फिर उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक संकट के किन्हीं तीन कारणों की विवेचना करें या संक्षिप्त वर्णन करें, उन्नीस सौ उनतीस के महामंदी क्या है। अगर ये आठ दस प्रश्न कोई भी पूछ दे तो इसका आंसर एक ही ठो लिखिएगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ये रट लीजिए कि वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका ने शुरू अमेरिका से शुरू इस आर्थिक घटना ने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया था, जिसके कारण बैंक दिवालिया हो गए थे और शेयर मार्केट गिर गया था, जिसके कारण शेयर धारकों के करोड़ों डॉलर डूब गए और कंपनियों के उत्पादन कार्य बंद हो गया और था और लोग रोज बेरोजगार हो गए थे और कर्ज में दबे लोग आत्महत्या करने लगे। इतना ही महामंदी का मतलब विश्व का सबसे बड़ा भूखमरी आया था इस समय, जब सभी लोग भूखे मर रहे थे, पैसा किसी के पास नहीं था, उसी को बोलते हैं आर्थिक महामंदी, याद रखिएगा। तो ये मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। इतना क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि आप सुने होंगे कि एक तीर से सिर्फ दो निशाना होता है, यहाँ एक तीर से सात निशाना हो रहा है, यानी क्वेश्चन आंसर एक ही तो है और क्वेश्चन सात को पूछ सकता है ऐसे घुमा के। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे औद्योगिकरण क्या है, यानी कि जब भी मशीन आता है ना तो मशीन आता है तो उसे औद्योगिकरण कहते हैं, मशीन के जमाने को कहते हैं। पहले लोग हाथ से काम करते थे, ये काम को आसान बनाने के लिए मशीन बना और जब मशीन बना तो उसी को औद्योगिकरण कहते हैं। औद्योगिकरण क्या है, इससे मजदूरों की जीविका पर क्या प्रभाव पड़ा। जब मशीन आए तो बताओ मजदूरों पर कोई प्रभाव पड़ा कि नहीं, और इनसे होने वाले परिवर्तन पर चर्चा करें। तो देखिए, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए कृषि के क्षेत्र में, उद्योग के क्षेत्र में मशीन मशीन स्थापित किया गया, यानी कि कृषि के क्षेत्र में और उद्योग यानी कि कारखाना के क्षेत्र में क्या मशीन आया, क्यों, मजबूत बनाने के लिए कि काम जल्दी होगा, उसे औद्योगिकरण कहते हैं। और इससे सामाजिक जीवन में जो परिवर्तन हुआ उसे औद्योगिक क्रांति कहते हैं। और जब बताइए कि जब मशीन आएगा और फास्ट काम होगा तो पैसा रुपये का कमाई होगा ना, तो उसी को तो औद्योगिक क्रांति कहते हैं। क्रांति का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ ज़्यादा बढ़ चढ़ के होने लगे तो उसे क्रांति कहते हैं, ठीक है।
इससे मजदूरों की आजीविका पर बुरा प्रभाव पड़ा। ठीक है, कंपनी वाले को फायदा हुआ लेकिन मजदूरों पर सबसे ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ा। विभिन्न प्रकार के परिवर्तने भी हुए, बड़े बड़े मशीन यंत्रों का निर्माण, कुटीर उद्योग, शिल्प उद्योग, बुनकर उद्योग का पतन हो गया। ठीक है, यानी कि इससे मशीन का निर्माण तो हुआ लेकिन कुटीर उद्योग जो हाथ से बनाए जाने वाले छोटा छोटे उद्योगपति लोग बेकार हो गए। ठीक है, शिल्प उद्योग, बुनकर उद्योग, ये सब लोगों का पतन हो गया, सब लोग खत्म हो गए। और इस प्रकार समाज दो भागों में बट गया, एक बन गया पूंजीपति जो कि जिसके पास मशीन था और जो उसमें काम करता था उसे श्रमिक वर्ग, ये दो प्रकार के, और ये दोनों के बारे में आपको लिखना है तब जाके पाँच नंबर मिलेगा। पूंजीपति हेडिंग डाल करके इसके बारे में लिखना है कि ये क्या होते हैं, श्रमिक के बारे में विद्यार्थी खुद से आंसर लिखें। ठीक है, यहाँ लिखा भी है कि इन दोनों के बारे में विद्यार्थी अपने शब्दों में आपको खुद लिखना है। ठीक है, हम थोड़ा सा हिंट कर दिए हैं यहाँ देखिए, क्योंकि ये बहुत मेहनतों के बाद ये निकाला गया था। चलिए यहाँ देखिए, सबसे पहले पूछेगा शहरीकरण की प्रक्रिया में, यानी बताइए पहले छोटा सा गांव होता है, इससे थोड़ा सा अच्छा डेवलप होता है तो कस्बा बनता है, ऐसे ही ना, फिर उसके बाद से जिला शहर, ऐसे ही बाद में महानगर बन जाता है। तो धीरे धीरे क्या होता है, दुकान वगैरह होता है तो वो शहर की तरह लगने लगता है। तो वही शहरीकरण की प्रक्रिया में व्यवसायी एवं मध्यम वर्ग एवं मजदूरों की भूमिका क्या है, या फिर पूछेगा इस पर चर्चा करें। तो यही इसका आंसर पूरा है कि शहरीकरण की प्रक्रिया में व्यवसायी वर्ग, मध्यम वर्ग एवं मजदूर वर्ग की भूमिका क्या है, भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, व्यवसायिक वर्ग ने अपने व्यापारिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए वाणिज्य कार्यस्थल, जल परिवहन प्रणाली, औद्योगिक केंद्र इत्यादि की स्थापना करना प्रारंभ किया। इस सब का स्थापना किया सिर्फ व्यापार करने के लिए। आप बताइए सड़क का निर्माण क्यों हुआ था? ताकि एक जगह से दूसरे जगह व्यापार हो सके, वही जल जल परिवहन, जन परिवहन, ठीक है, जिससे धीरे धीरे वहाँ की आबादी बढ़ने लगे। और मान लो कि जहाँ हर जगह दुकान खुलेगा तो यहाँ आकर के लोग लगे दुकान खोलने, और दुकान खोलते खोलते वहाँ की आबादी बढ़ गई, यानी जनसंख्या बढ़ गया और सामाजिक परिवर्तन होने लगा और छोटा सा क्षेत्र शहर में तब्दील हो गया, यानी तब्दील मतलब होता है बदल गया। ठीक है, मध्यम वर्ग धीरे धीरे एक नए शिक्षित वर्ग के रूप में उभरने लगे और इस वर्ग से सबसे ज़्यादा शिक्षित यहाँ पे शिक्षक, वकील, चिकित्सक, इंजीनियर, क्लर्क, यहाँ पे इन क्या बोलते हैं, अकाउंटेंट इत्यादि, ये सब सबसे ज़्यादा मध्यम वर्ग के लोग बनते हैं। ठीक है, मिडिल क्लास के लोग, जो जैसे कि हम लोग मिडिल क्लास से आते हैं तो ये हम लोग बनते हैं। ठीक है, विभिन्न पदों पर लोगों लोग आसीन होने लगा और इसकी आर्थिक स्थिति क्या हो गई, उन्नत होने लगी, यानी बहुत अच्छी होने लगी, जिससे सामाजिक जीवन में परिवर्तन है और शहरीकरण का प्रक्रिया शुरू हो गया। ठीक है, अब थोड़ा सा और है यहाँ पे, गांव के किसान और मजदूर अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने के लिए व्यापारिक प्रतिष्ठानों की ओर पलायन करने लगे। सभी लोग व्यापार करने लगे, खेती कम करके, और जिससे शहरीकरण की प्रक्रिया को बल मिला और सब लोग अपना अपना खेत में अनाज उपजा के शहर में बेचने चले जाते थे और इस तरह शहरीकरण का निर्माण बहुत अच्छा से शहर बन गया। एक गांव कभी शहर एक गांव हुआ करता था और वो शहर में तब्दील हो गया, यानी डेवलपमेंट हो गया। यहाँ देखिए, ये वाला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। ये क्वेश्चन स्लम पद्धति आपसे पूछेगा क्या होता है, स्लम पद्धति क्या होता है। तो औद्योगिकरण के फलस्वरूप जिस मिल मजदूरों, जिस मिल मालिकों द्वारा मजदूरों का शोषण होने लगा तो उन स्थिति, उनकी स्थिति दयनीय होने लगी, जिससे वे सुविधाहीन घरों में रहने को बाध्य हो गए, जिसे स्लम कहा जाता है। याद रखिएगा, यानी कि सुविधा विहीन, जिसमें कोई सुविधा नहीं, ऐसे घरों में वो रहने लगे, इसी को स्लम पद्धति कहते हैं। ठीक है, यहाँ देखिए राष्ट्रीय आंदोलन को भारतीय प्रेस ने कैसे प्रभावित किया, अगर ये क्वेश्चन पूछे, या फिर भारतीय प्रेस की क्या विशेषता है। प्रेस समझते हैं ना, भारत में मीडिया वालों की विशेषता क्या है, सभी लोग क्या होते हैं, बिकाऊ होते हैं। नहीं बाबू, देखिए जब से गांव के लोग न्यूज रिपोर्टिंग करने लगे तब से मीडिया ईमानदार हो गया। नहीं तो पहले सिर्फ मीडिया वाला बाबू क्या करता था कि जो उसके काम के लायक नहीं होगा, गरीबों के बारे में वो सोचता ही नहीं था। अमीर लोग उसको पैसा देते कि हमारे बारे में सिर्फ छाप दो, अच्छा अच्छा चीज़ बस वही छाप दो। जबकि मीडिया का काम बाबू पता है क्या होता है कि देखिए हमारी समस्याओं को सरकार तक पहुंचाए और सरकार द्वारा जो भी फंड दिया जा रहा है वो हमारे तक पहुंचाए, यानी कि सरकार और जनता के बीच के मीडिएटर नहीं, बिचवनिया का काम करता है वो मीडिया, और बहुत उसका बड़ा योगदान है, हर समस्याओं को दिखाता है मीडिया। लेकिन आजकल की मीडिया बहुत अच्छा हो गई है, जब से गांव देहात के लोग मीडिया वाला काम शुरू किए तभी से ये डेवलपमेंट हुआ है, है ना, सही बात है कि नहीं। देखिए यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा राष्ट्रवादी जनमत को जगाने में, यानी कि राष्ट्रवादी जो जनमत है, राष्ट्रवाद को जगाने में मीडिया का सबसे बड़ा योगदान होता है। उन लोगों के अंदर बताता है कि बताओ तुम्हारी सरकार जब लूट रही है तो तुम क्यों चुप बैठे हो, तुम भी सरकार के खिलाफ आंदोलन करो। ये काम सिर्फ कौन है, मीडिया करती है। ठीक है, यहाँ देखिए प्रेस जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मीडिया नहीं, हिंदी में प्रेस और इंग्लिश में मीडिया बोलते हैं। मुख्य राजनीतिक कार्य जैसे कि राजनीतिक प्रचार, सबसे ज़्यादा राजनीति का प्रचार भी करते हैं यहाँ पे। प्रशिक्षित करने यानी कि लोगों को ट्रेनिंग देने में शिक्षा और राष्ट्रवादी विचारों का गठन और यहाँ पे प्रसार के लिए प्रेस मुख्य साधन होने की वजह आप कह सकते हैं। यानी कि यहाँ राष्ट्रीय आंदोलन को भारतीय प्रेस ने काफ़ी हद तक प्रभावित किया है। हर आंदोलन में सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित किया है, तो यहाँ भारतीय मीडिया जो है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित किया है। यह हमारी बातों को सरकार तक पहुंचाना और सरकार के बातों को हमारे तक पहुंचाने में काफ़ी मदद करती है। अगला क्वेश्चन, यानी यहाँ देखिए देश में होने वाले हर घटनाओं की जानकारी दे करके हमें सचेत करती है कि अलर्ट हो जाए। आप बताइए कोरोना का आपको कहाँ से पता चला? टीवी पर हम लोग देखें कि बाप रे इस देश में इतना कोरोना है, तो हर जगह का न्यूज़ पहुँचाते रहती है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि गुटेनबर्ग ने मुद्रण यंत्र का विकास कैसे किया, मुद्रण ने छपाई कला का विकास कैसे किया। गुटेनबर्ग ने आवश्यकता के अनुसार मुद्रण स्याही भी बनाई, ठीक है, मुद्रण के लिए छपाई के लिए स्याही बनाई और हैंड प्रेस का प्रथम बार मुद्रण कार्य संपन्न करने का प्रयोग किया, कंपोज किया और किया हुआ टाइप मैटर ब्रांड यानी कि बैंड पर, यहाँ कट गया, ब्रांड पर कस दिया। समझिएगा किस तरह से, यानी कि एक ऐसे मशीन हुआ करता था और यहाँ पे एक नीचे छपने वाला चीज़ हो गया और ऊपर भी, और ऊपर से ये कसता जाता, बस ये वाला नीचे आते गया और जब ये नीचे आ गया तो आके कि ये लाइन वाला चिपक जाता था और कुछ यहाँ पे छपा जाता था। ठीक है, तो यही ये मुद्रण इसको बोलते हैं। छपाई कला का विकास कैसे हुआ, तो यही कंपोज वगैरह था, टाइप यहाँ पे मैटर बेड पर क्या कस दिया जाता था और उस पर स्याही लगा करके कागज रख करके प्लेट द्वारा दबा करके मुद्रित किया जाता था, ठीक है। और इस तरह से मुद्रण यानी कि छप जाता था किताब। मुद्रण क्रांति ने औद्योगिक यानी आधुनिक विश्व को कैसे प्रभावित किया? आप बताइए खुद से कि जब छपाई आ गया, जैसे पेपर वगैरह छपने लगा, तो विश्व को प्रभावित किया कि नहीं किया ही। आज हम लोग जो भी इतिहास अभी पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे तो कैसे पढ़ रहे हैं, उसका किताब छपा है। और जब किताब छपा, अगर वो नहीं रहता तो बताइए हम लोग इतिहास के बारे में अच्छा से नहीं जाने। तो उसके आने से हम लोग पुरानी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, इसके विकास के बारे में वर्णन करें, ये अगर क्वेश्चन पूछे तो भी इसका यही आंसर होगा। क्या आंसर है तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे आंसर है कि मुद्रण को बोलते हैं छपाई कलम। मुद्रण क्रांति के फलस्वरूप किताबें समाज के सभी यहाँ पे तबकों तक पहुँच गई, यानी कि सभी तबकों यानी सब इलाका में पहुँच गई। नहीं कि अब गरीब के यहाँ किताब नहीं पहुँचेगा। किताबों को पहुँच यहाँ पे पहुँच आसान होने से यानी पहुँचना आसान होने से पढ़ने की नई संस्कृति विकसित हुई और मुद्रण क्रांति में आम लोगों की ज़िंदगी ये क्या हो गई, पूर्ण रूपेण बदल गई, यानी पूर्ण रूप से बदल गई यहाँ पे होगा, ठीक है। जब ये लोग पढ़े कि अरे अच्छा आप बताइए, हम लोग आज जो भी लाइफ स्टाइल है, हम लोग कहीं ना कहीं से न्यूज़ देख रहे हैं, कहीं ना कहीं से कुछ पढ़ रहे हैं, उस हिसाब से अपने आप को सजा रहे हैं, तो वही बात है, हम लोगों को पढ़ने से लाइफ स्टाइल पूर्ण रूप से क्या हो गया, बदल गया। और यहाँ पे क्या हो गया, आम लोगों का जुड़ाव सूचना, ज्ञान, संस्था और सत्ता की नज़दीकी स्तर पर हुआ और परिणाम स्वरूप चेतना का एक चेतना एवं दृष्टि में बदलाव आया। ये जब सब हम लोग इतिहास वगैरह पढ़े तो हम लोग के सोचने की शक्ति में एक बदलाव आया। पठन पाठन के से विचारों का व्यापक प्रचारक यानी प्रचार यानी प्रचार प्रसार हुआ और तथा तर्कवाद और मानवतावाद का द्वार भी खुला। यानी कि जब से हम लोग न्यूज़ पढ़ने लगे, आप देखिए कोई इतिहास के जानकार है, अगर आप गलती बताएंगे तो आपसे लगेगा वो डिस्कशन करने, तो तर्कवाद उसी को बोलते हैं, लगा डिस्कशन करने, तो ये आपको याद कर लेना है। एट लास्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में तेरहवां क्वेश्चन है, मात्र तेरह से चौदह क्वेश्चन है बाबू, और यही आपके इतिहास में पूछेगा, मस्ट वीवीआई दीर्घोत्तरीय प्रश्न है। तो ये देखिए, भूमंडलीकरण क्या है, वैश्वीकरण क्या है, ये पूछे, या फिर भूमंडलीकरण के कारण आम लोगों के जीवन में आने वाले परिवर्तन, तीनों में से कोई क्वेश्चन पूछे तो उसका आंसर आप एक ही ठो लिखिएगा, ठीक है। अब देखिए भूमंडलीकरण का मतलब क्या होता है या वैश्वीकरण। मान लीजिए कि एक जगह ये आपका बाजार लगा है, मार्केट लगा हुआ है, तो मार्केट में कई गांव के लोग आते हैं कि नहीं, कई जगह के लोग आते हैं। तो बताइए ये कुछ अलग सामान लेके बेचने आएंगे, ये कुछ अलग सामान लेके बेचने आएंगे। जब सभी लोग अलग अलग सामान बेचने आएंगे तो एक ही बाजार में हर जगह की जब चीज़ें मिलने लगेगी और लोग दूर दूर से व्यापार करने आने लगेंगे, तो उसी को हम लोग भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण कहते हैं। तो ये गाँव का नहीं, ये देश का बात है। एक देश के लिए विश्व बाजार चुना गया, क्या चुना गया, विश्व। सभी देश के लोग अपना अपना सामान लाके बेचेंगे, यानी एक ही छत के नीचे, ऐसे लोग डेफिनेशन देते हैं, सभी चीज़ें उपलब्ध हो जाता है, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, भूमंडलीकरण कहते हैं। लेकिन डेफिनेशन सूटेबल लिखना है क्योंकि नंबर आपको अच्छा लाना है, ठीक है। भूमंडलीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था को, यानी पूरे विश्व का जो भी पैसा रुपया व्यवस्था है उसको संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत किया जाता है, यानी विश्व की अर्थव्यवस्था एक दूसरे से बांटा जाता है। और इसी भूमंडलीकरण के कारण जीवनोपार्जन यानी कि जीवन को चलाने के लिए के क्षेत्र में काफ़ी बदलाव आया। भारत में रहने वाले लोगों के लिए भूमंडलीकरण के दौर में रोजगार के कई नए नए अवसर उपलब्ध हो गए। मान लीजिए कि रोजगार, इससे आम लोगों के जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है, क्योंकि अब जा करके आप कहीं भी विदेश में आप कोई भी व्यक्ति जा करके काम करता है कि नहीं, और फिर वो काम करके पैसा अपने घर ला के देता है। तो अगर भूमंडलीकरण नहीं होता ना तो हम लोग जाके दूसरे जगह काम नहीं कर पाते। तो ये आम लोगों के जीवन पर प्रभाव डाला है, अच्छा खासा लोगों का इनकम बढ़ा है। तो बताइए कि इतने मेहनतों के बाद ये आंसर निकाला गया है, ये कैसा लगा बाबू? आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कम से कम आपके लिए अगर मेहनत किया गया है तो पांच लोगों को जरूर शेयर कीजिए और उन लोगों को बोलिए ये देखने के लिए। अगर रात को भी ये वीडियो देखते हैं आप, ठीक, और एक और वीडियो बना है जो कि उस वो भी क्या है, पूरा का पूरा महात्मा गांधी का आंदोलन है, गांधी, वो वीडियो देख लीजिए। अगर वो नहीं भी देखते हैं और ये दीर्घोत्तरीय प्रश्न का देख लेते हैं, अगर कोई कभी आप इतिहास नहीं पढ़े और एक बार देख लेते हैं तो समझिए कि पूरा का पूरा आपका दीर्घोत्तरीय प्रश्न सही होगा। ये मेरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आप टॉप।